दोस्तों नमस्कार, मैं फिर से एक Business idea के साथ आप लोगों का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम एक ऐसे बिज़नेस के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी डिमांड मार्केट में सबसे ज़्यादा है और हमेशा बनी भी रहेगी, क्योंकि इसके बिना दुनिया चल ही नहीं सकती, क्योंकि इसका इस्तेमाल हर घर, स्कूल एवं कॉलेजों में होती है और सबसे ज़्यादा तो इसका इस्तेमाल किसी कंपनी या ऑफिस में होता है, चाहे वह प्राइवेट हो या सरकारी। तो दोस्तों इस बिज़नेस में कोई ज़्यादा लफड़ा भी नहीं है, क्योंकि इसका रॉ मटेरियल बहुत ही आसानी से मिल जाता है। बस कटिंग करे एवं पैकेजिंग करे और मार्केट में सेल कर दे। दोस्तों शुरुआती समय में तो किसी भी बिज़नेस में आपको मेहनत करनी पड़ती है। इस बिज़नेस को शुरू करके आप प्रतिदिन चार हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं। बस इसके लिए एक मशीन लेनी होगी जिसकी कीमत लगभग दो लाख रुपए होगी। अगर इस बिज़नेस के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने इस वीडियो में इस बिज़नेस से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी, जैसे इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए हमें कितने जगह की ज़रूरत होगी, इससे संबंधित कौन-कौन सी मशीनें हैं और यह मशीनें हमें मिलेंगी कहाँ, इसकी कीमत कितनी है, रॉ मटेरियल कौन-कौन से लगेंगे और मिलेंगे कहाँ, और साथ में यह भी बताऊंगा कि इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए हमारी लागत कितनी आएगी, और एक प्रॉफिट रिपोर्ट के माध्यम से यह भी बताऊंगा कि आपको इस बिज़नेस में कितना मुनाफा होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे A3, A4 एवं ए5 साइज के पेपर के बिज़नेस के बारे में। तो दोस्तों इस बिज़नेस को शुरू करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर छोटी बड़ी बिज़नेस से संबंधित वीडियो अपलोड करते रहता हूं जिसे आप आसानी से देख सकते हैं। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों मशीन के लिए आप इंडिया मार्ट डॉट कॉम पर आ सकते हैं और सर्च बार में टाइप कर दे पेपर रोल कटिंग मशीन। आप देख सकते हैं नीचे automatic paper roll to sheet cutting machine है, ये एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की है। अगर इसके नीचे देखते हैं आप तो तेरह लाख इक्यावन हज़ार रुपये की है। उसके नीचे देखते हैं तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की है। उसके नीचे देखते हैं तो एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की है। यहाँ तरह तरह की मशीनें मिलेंगी आपको, सस्ती और महंगी, छोटी और बड़ी। तो शुरुआती तौर पर हमें छोटी मशीनें ही लेनी होंगी। तो यहाँ से आप मशीन ले सकते हैं। आप देख सकते हैं ये एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की है। इसका प्रोडक्शन रेट जो है एक दिन का पाँच सौ के जी का है। आप पाँच सौ के जी प्रोडक्ट कर सकते हैं इस मशीन से एक दिन में। आप यहाँ से मशीन भी ले सकते हैं ऑनलाइन सर्च करके, बहुत सारे सप्लायर आपको मिलेंगे, वहाँ से भी मंगा सकते हैं, नहीं तो आप मार्केट से भी जाकर खरीद सकते हैं। दोस्तों अब जरूरत होगी हमें रॉ मटेरियल की। रॉ मटेरियल भी आप इंडिया मार्ट पर देख सकते हैं। जो पेपर कटिंग के लिए रॉ मटेरियल चाहिए, पेपर सीट रोल, वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं साठ रुपये प्रति किलोग्राम है।
Plain printing white paper roll GSM less than eighty GSM, जो A4 Size Paper होता है सेवेंटी या एटी जीएसएम का ही होता है, तो यही पेपर चाहिए। ये साठ रुपये प्रति किलोग्राम हमें मिल रही है। इसे भी आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं या मार्केट से मंगवा सकते हैं। दोस्तों कटिंग होने के बाद हम किस रेट में इसे मार्केट में सप्लाई करेंगे वो भी देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ जो है एक सौ नब्बे रुपये प्रति पैकेट है, यहाँ पर एक सौ पंचानवे रुपये प्रति पैकेट है, यहाँ पर एक सौ पचपन और यहाँ पर एक सौ सत्तर रुपये प्रति रीम। एक रीम यानी कि एक पैकेट, एक पैकेट में पाँच सौ पेपर होता है। पाँच सौ पेपर इसका वेट देखें तो दो के जी के बराबर होता है, दो के जी लगभग इसका वेट होता है एक रीम का। ये एक सौ सत्तर रुपये प्रति रीम हमें ऑनलाइन मिल रहा है, यानी कि थोक भाव में। अगर इसे आप दुकान पर रिटेलर से खरीदेंगे एक पैकेट तो ये एक सौ बीस, दो सौ बीस, दो सौ तीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास रुपये तक मिलती है। लेकिन ये थोक रेट है, यहाँ एक सौ पंचानवे, एक सौ पचपन, एक सौ सत्तर और एक सौ साठ रुपये के रिम आपको मिल जाएगी। तो हम इसी रेट पर बेच सकते हैं। दोस्तों इसकी पैकेजिंग के लिए आप चाहिए, इसका पैकेट कहाँ से लाए, तो पैकेट के लिए भी आप इंडिया मार्ट पर जो सप्लायर हैं उन्हें आप ऑर्डर दे सकते हैं और अपनी कंपनी या अपने ब्रांड का प्रिंट करवाकर अपना कवर बनवा सकते हैं इस तरह का। ये भी आपको एक सौ पचासी रुपये प्रति केजी के हिसाब से प्रिंट करने के बाद आपको मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ से हमें रॉ मटेरियल का और जो प्रोडक्शन होने के बाद हमारा मार्केट में माल किस रेट पर जाएगा उसका अंदाज़ा तो हमें मिल ही गया है। उसी आधार पर हम आगे इस वीडियो में प्रॉफिट रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि हमारा इस बिज़नेस में कितना खर्च होगा, यानी कि फिक्स्ड कैपिटल पर कितना खर्च होगा। आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रॉफिट रिपोर्ट के बारे में कि हमें प्रॉफिट कितनी होगी। तो पहले फिक्स्ड कैपिटल की देख लेते हैं, यानी कि मशीनरी एंड इक्विपमेंट पर हमारा खर्च कितना होगा। आप देख सकते हैं एक नंबर में पेपर रोल कटिंग मशीन जो है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की हमें खरीदनी होगी। दूसरा टूल्स एंड एसेसरीज, वो भी दस हज़ार रुपये खर्च हो जाएंगे हमारे वायर स्विच वगैरह पर। तो यानी कि एक लाख नब्बे हज़ार रुपये हमें फिक्स्ड कैपिटल पर खर्च करने होंगे। दूसरी है वर्किंग कैपिटल, ये पर डे के हिसाब से है, एक दिन का ये कॉस्ट है वर्किंग कैपिटल का। आप देख सकते हैं ऊपर में works raw material utility and other expenses per day, एक दिन का हिसाब किताब है। उस मशीन से आप रॉ मटेरियल 500 केजी तक कंजप्शन कर सकते हैं एक दिन में, यानी कि पेपर रोल जो है हमारा 500 केजी लेना होगा। इसका रेट जो है साठ रुपये आप देख चुके हैं, तीन हज़ार रुपये यानी कि तीस हज़ार रुपये का हमें पेपर रोल लेना होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे पैकेजिंग मटेरियल जो है पाँच के जी हमें खरीदनी होगी। पाँच के जी में ढाई सौ पैकेजिंग पैकेट आएगा, तो ढाई सौ हमारा पैकेट बनेगा। उस हिसाब से एक सौ पचासी रुपये के जी के हिसाब से ये नौ सौ पच्चीस रुपये इसका हो जाएगा। अगर लेबर तीन नंबर में देखिए, लेबर अगर हम दो रखते हैं और चार सौ रुपये देते हैं तो आठ सौ रुपये उन्हें देने होंगे। ट्रांसपोर्टेशन चार्ज एक हज़ार रुपये हमारे उसमें खर्च हो सकते हैं।
और पाँच नंबर पर है मिसलेनियस एक्सपेंसेस, इसमें एक हज़ार रुपये हमारे खर्च हो जाएंगे पानी के वगैरह वगैरह ये सब। और पावर पर हमारे खर्च हो जाएंगे प्रति पच-, पचास यूनिट एक दिन में हमारा खर्च होगा पावर, तो छः रुपये के यूनिट के हिसाब से तीन सौ रुपये हमें पावर के देने होंगे। और रेंट अगर हमारे पास जगह नहीं है और हम रेंट पर ले रखे हैं ज़मीन या घर मकान, तो पंद्रह हज़ार रुपये अगर हम रेंट देते हैं तो पाँच सौ रुपये हमारे एक दिन का रेंट देने होंगे। यानी कि टोटल वर्किंग कैपिटल देखें तो चौंतीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये हमारे एक दिन का हो जाएगा। इस हिसाब से पाँच सौ पीस इन वन रिम, एक रिम में पाँच सौ पेपर होता है, पाँच सौ पीस पेपर, उसका वेट दो पॉइंट दो के जी का आएगा आपको, ये राइट वेट है। तो पाँच सौ पर बाई टू पॉइंट टू यानी कि दो सौ सत्ताईस पैकेट हमारा या रिम तैयार होगा माल बन के। प्रोडक्शन हमारा फाइनल प्रोडक्शन दो सौ सत्ताईस रिम, एक रिम में पाँच सौ पेज होता है, दो सौ सत्ताईस रिम हमारा तैयार होगा। उस हिसाब से cost of production in one ream, एक रिम का अगर हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालें तो चौंतीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस बाई दो सौ सत्ताईस यानी कि एक सौ बावन रुपया हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रहा है एक रिम पर, यानी कि एक पैकेट पर। अब दोस्तों हम प्रॉफिट रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। प्रॉफिट रिपोर्ट में आप देख सकते हैं कि एक दो सौ सत्ताईस ream A four size paper per day, एक दिन का ये प्रॉफिट रिपोर्ट है, दो सौ सत्ताईस रिम अगर हम प्रोडक्शन करते हैं उसका। तो इसका market price of one ream, एक रिम का मार्केट प्राइस जो मार्केट में हमने, मैंने आपको दिखाया था इंडिया मार्ट पर किस रेट में मिल रहा है, वो थोक रेट है। खुदरा रेट दो सौ का ऊपर होता है, दो सौ बीस, दो सौ तीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास, दो सौ साठ तक मिलता है। थोक रेट में एक सौ पचास से एक सौ पंचानवे रुपये तक है। ये रेट जो है जी एस एम पर होता है, यानी कि सत्तर G S M, अस्सी G S M, नब्बे G S M, सौ जी एस एम पर अंतर आता है रेट, रेट का। तो हम जो अस्सी जी एस एम का बता रहे हैं ये एक सौ पचास से लेकर एक सौ पंचानवे रुपये तक आपको रेट आपने इंडिया मार्ट पर देखा है। उस हिसाब से अगर हम एक रिम का रेट एक सौ सत्तर रुपये रखते हैं, एक सौ सत्तर रुपये में होलसेल रेट में अगर हम बेचते हैं तो टोटल प्रोडक्शन हमारा दो सौ सत्ताईस, आप देख सकते हैं थर्ड लाइन में दो सौ सत्ताईस रिम हो रहा है। उस हिसाब से टोटल मार्केट वैल्यू हमारा दो सौ सत्ताईस इंटू एक सौ सत्तर यानी कि अड़तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये हमारा एक दिन का जो मार्केट वैल्यू होगा अड़तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये होगा। अगर प्रॉफिट निकाले हम तो प्रॉफिट इन वन डे यानी कि एक दिन का प्रॉफिट निकालते हैं तो अड़तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे हमारा total market value minus total cost of production चौंतीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस यानी कि चार हज़ार पैंसठ रुपये हमारा एक दिन का बेनिफिट हो रहा है। उस हिसाब से हम एक महीने का यानी कि वन मंथ का निकाले तो चार हज़ार पैंसठ इंटू थर्टी यानी कि एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये हमारे एक महीने में प्रॉफिट हो रहा है। मात्र एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की मशीन से छोटी सी जगह में हम इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। दोस्तों अगर पाँच सौ के जी हम एक दिन में कंजप्शन कर लेंगे मशीन से, लेकिन मार्केट में सप्लाई नहीं कर पाएंगे, केवल ढाई सौ के जी ही भी कर पाएंगे, तो ढाई सौ के जी का भी हम आप देख सकते हैं एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास बाई डिवाइडेड बाई टू यानी कि साठ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये हम मंथली ढाई सौ के जी भी कंजप्शन करके मार्केट में माल सप्लाई करके कमा सकते हैं साठ हज़ार रुपये महीना।
दोस्तों, जब आप इस व्यवसाय को बड़े पैमाने पर अलग जगह लेकर शुरू करते हैं तो इसके लिए व्यवसाय या ट्रेडिंग लाइसेंस प्राप्त करना आवश्यक होता है। इसके अलावा आपको अपने व्यवसाय का एम एस एम ई एवं जी एस टी के तहत रजिस्ट्रेशन करवाना भी आवश्यक होता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी न्यूज़पेपर एवं इंटरनेट के माध्यम से ली गई जानकारी पर आधारित है। यह जानकारी केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है, इसलिए आप कोई भी बिज़नेस शुरू करें तो अपनी सूझबूझ से शुरू करें, क्योंकि हर कोई किसी भी बिज़नेस को मुनाफे के लिए शुरू करता है, लेकिन कभी-कभी उसे घाटे का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों, इस बिज़नेस में दी गई पेपर बिज़नेस के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी, आप इस वीडियो के माध्यम से हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं जो कि छोटी इन्वेस्टमेंट में अलग-अलग तरह के बिजनेस के बारे में जानकारी देती हैं। उसे देखने के लिए आप इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।